दोस्तों, आज बात करेंगे हम पांच ऐसे डॉक्यूमेंट्स की। अगर आप एक photography business करना चाहते हैं तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास में होना बहुत ही ज़रूरी है। अब होता ये है कि बहुत सारे beginner photographers को इसके बारे में नहीं पता होता और बहुत सारे ऐसे भी फोटोग्राफर्स हैं जो इस काम business तो कर रहे हैं लेकिन उनको पता नहीं है कि ये DOCUMENTS की क्या इंपॉर्टेंस है। और अगर हम अलग शब्दों में कहें तो भाई वो अपना जो पूरा photography business है उसको बिल्कुल भी ऑर्गेनाइज वे में नहीं कर रहे हैं और बहुत ही रैंडम तरीके से अपने photography business को करते हैं। और जब कभी मुश्किलें आती हैं तो उनको लगता है कि काश हमारे पास में DOCUMENTS होते या हमने इन चीज़ों को फॉलो किया होता तो ना केवल हमें उसके एडवांटेजेस मिलते बल्कि हमारा जो business करने का तरीका है वो भी काफ़ी आसान और काफ़ी जो है सुलझा हुआ रहता। तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, अब होता ही है कि बहुत सारे फोटोग्राफर्स जो हैं अपना काम शुरू कर देते हैं बिना किसी प्लानिंग के, यानी कि जब वो अपना photography business चालू करते हैं तो वो अपना नाम तो रख लेते हैं कि भैया सुमित सिंह photography या दीप photo studio या फलाना photo studio ढिमका photo studio, लेकिन यहाँ पर वो गलती ये करते हैं कि उसकी कोई लीगैलिटी नहीं होती, यानी कि उसका ऑन पेपर्स कोई रिकॉर्ड ही नहीं होता। तो यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अगर आप अपना एक photography business शुरू करना चाह रहे हैं तो आप उसको प्रॉपर लीगल तरीके से शुरू करिए। जो जो DOCUMENTS उसमें लगते हैं आप सारे DOCUMENTS आपके पास में होने चाहिए। मसलन आज के टाइम के अंदर अगर आप अपना photography business शुरू कर रहे हैं तो यहाँ पर आप MSME में जाके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया, उनकी वेबसाइट है। अब यहाँ MSME बेसिकली एक तरह का लघु उद्योग जो लोग करते हैं, छोटा व्यापार करते हैं, उन लोग के लिए बेटर रहता है। यहाँ पे एक कार्ड बन जाता है आई थिंक डेढ़ सौ दो सौ रुपये के अंदर, और आपका एक बाकायदा एक नाम आ जाता है कि भैया ये आपकी फर्म का नाम है या जो भी आपके स्टूडियो का नाम है उसका एक कार्ड बन जाता है। दूसरी चीज़ जो ज़रूरी है दोस्तों वो ये कि भाई आप अपना उसके लिए करंट अकाउंट ज़रूर खोलिएगा, क्योंकि अगर आप ऐसे ही बोलते हैं कि भाई मैं एक photographer हूँ यार, मेरे स्टूडियो का नाम photo studio है, इतना मैंने आपका शूट किया, चलिए मुझे आप जो है बीस हज़ार रुपये दे दीजिए, तो वो सामने वाला जो क्लाइंट सोचता है भाई किस तरह का photographer है, इसका इसका ना तो इसके पास करंट अकाउंट है, ना इसके पास में कोई प्रॉपर एक इसका कोई अकाउंटिंग रखने का तरीका है, भाई पैसे ही पैसे मांग रहा है, कैश में मांग रहा है, अगर मैं चेक में देना चाहता हूँ तो वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, या इसका अकाउंट ही नहीं है, या अगर एक्सेप्ट कर रहा है तो किसी दोस्त के अकाउंट में डालने के लिए कह रहा है, या अगर अपने अकाउंट में डालने के लिए कह रहा है तो उसका सेविंग अकाउंट है। तो यहाँ पे क्लाइंट के सामने आपका इंप्रेशन दोस्तों थोड़ा सा ख़राब हो जाता है और ये राइट प्रैक्टिस भी नहीं है। देखिए दोस्तों, आप एक photography business रन कर रहे हो तो ये भी आपका business भी दूसरे business की तरह ही है, तो यहाँ पर आपका एक प्रॉपर अकाउंट होना चाहिए। एक आप MSME में जाके रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, और अगर आपका टर्नओवर काफ़ी अच्छा खासा यानी कि अच्छी खासी आप फीस चार्ज कर रहे हैं तो आप जीएसटी नंबर भी ले सकते हैं। अब बहुत सारे लोगों को जीएसटी में बहुत कंफ्यूजन होता है दोस्तों, तो यहाँ मैं एक छोटी सी बात बता दूं कि अगर आपका 25 लाख तक का टर्न, 25 लाख के ऊपर का टर्नओवर है तो ही आप जीएसटी का नंबर लीजिए, तो वो थोड़ा बेनिफिट रहता है। अगर नहीं है तो जीएसटी नंबर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अपना प्रोप्राइटरशिप में अपना काम चला सकते हैं। ज़्यादातर जो freelance photographers हैं वो प्रोप्राइटरशिप में ही काम करते हैं। अब प्रोप्राइटरशिप एक तरह का आपकी एक फर्म खुल जाती है, आपने एक लघु उद्योग कार्ड बना लिया अपना और आप अपना बैंक में जाके आपने अकाउंट खोल लिया। तो भाई ये दो तीन चीज़ें जो आपके DOCUMENTS हैं ये आप बना के रख लीजिए। अब इससे बेनिफिट ये होता है कि जब आप क्लाइंट से पैसा मांगते हैं तो आप कह सकते हैं कि भाई ये मेरा करंट अकाउंट है। मान लीजिए आपके स्टूडियो का नाम है दीप photo studio, तो आप कह सकते हैं भाई आप ये पैसा दीप photo studio के नाम पे जमा जमा कर दीजिए क्योंकि ये मेरा करंट अकाउंट है। तो क्लाइंट बोलता है हाँ भाई ये पूरी बाकायदा कंपनी लेके बैठा है, ठीक से काम कर रहा है और पैसा जो है कंपनी में जा रहा है, तो अगर बड़ा अमाउंट भी तो उसको देते वक्त डर नहीं लगेगा कि उसके पास में प्रूफ है कि भाई इस कंपनी के अकाउंट में वो पैसा ट्रांसफ़र कर रहा है। अगर आप आपके पास ये सब चीज़ें हैं ही नहीं, आप कह रहे हैं कि भाई मेरा अकाउंट है या मेरे भाई के अकाउंट में डाल देना या मेरी मम्मी के अकाउंट में डाल देना, तो यार ये तो कोई BUSINESS करने का तरीका नहीं है। वो भी सोचेगा कि किस तरह का photographer है, हो सकता है कि वो आपको वो डील दे ही ना, भले आप अच्छे photographer आपको काम दे ही नहीं, क्योंकि आपका जो काम करने का तरीका है वो बिल्कुल भी ऑर्गेनाइज नहीं है। तो यहाँ पर आप MSME में रजिस्ट्रेशन जरूर कराइएगा। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप photography गुड्स के अंदर डील करते हैं, यानी कि आप परचेस करते हैं photography गुड्स और सेल करते हैं, तो वहाँ पर आप जीएसटी नंबर भी ले लीजिए, भले ही आपका टर्नओवर 25 लाख से कम का हो, क्योंकि जब आप कोई माल खरीदते हैं तो वहाँ पर आपको जीएसटी देना पड़ता है। 18% का जीएसटी है photography इंडस्ट्री के ऊपर, तो 18% जीएसटी आपको देना पड़ता है। और जब आप कोई माल यानी कि आप कोई कैमरा, लेंस, ट्राईपॉड या एक्सेसरीज बेच रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको 18% जीएसटी आपको कस्टमर से लेना पड़ता है। तो इस केस के अंदर जीएसटी नंबर हो जाता है बिल्कुल मैंडेटरी। तो यहाँ पर आप जीएसटी लेके रखिएगा, भले ही आपका 25 लाख से कम का टर्नओवर हो। अब दोस्तों इसके ऊपर मैं कभी बहुत डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, लेकिन जो बेस्ट पर्सन है वो आपका सीए है। आप अपने सीए से बात करिए, आपके आसपास जो भी सीए उससे बात करिए कि भाई इसकी क्या चीज़ें हैं और कितना इंपॉर्टेंस है इन सब चीज़ों की, तो सीए आपको ठीक से गाइड करेगा। बट आप अपने आपका जो BUSINESS का जो नाम है और आपका जो BUSINESS करने का तरीका है, आप उसको बिल्कुल आप एक प्रॉपर लीगल तरीके से करिए, ताकि आपको आने वाले जो बेनिफिट्स होंगे वो आपको ज़रूर मिले उससे। अब बात करते हैं दूसरे डॉक्यूमेंट की, तो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है दोस्तों वो होती है आपकी इनवॉइस बुक। अब इनवॉइस बुक एक तरह का क्या होता है कि आपका एक रिकॉर्ड होता है कि आपने कितने लोगों के शूट किए, कितने पैसे में शूट किए, क्योंकि जब आप किसी भी क्लाइंट का काम करते हैं तो आपको एक तरीका तो यही होता है कि आप जो भी काम करें उसे एक आप पूरी रसीद काट के दें कि भाई आपने इस काम के इतने पैसे लिए। मैंने बहुत सारे ऐसे photographers देखे हैं जो ये कुछ करते ही नहीं है, भैया पैसा ले लिया, काम करा और सब कुछ हवा में चल रहा है, यानी कि उसका कोई भी रिकॉर्ड ही नहीं है। तो इससे नुकसान ये होता है कि जब आपका फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होता है तो उसके जो बेनिफिट्स होते हैं, जब आप टैक्स रिटर्न करते हो या आप टैक्स फाइल करते हो तो वहाँ पर जो बेनिफिट्स होने चाहिए वो आपको नहीं मिलते। आपको कभी ईएमआई के ऊपर कैमरा चाहिए या आपको अपना स्टूडियो को एक्सपेंड करना है, आपको काम करवाना है, रिनोवेशन कराना है, आपको फंड्स की ज़रूरत है, तो वो सब आपको नहीं मिलते, क्योंकि आपने ना तो रसीदें काटी हैं, ना उसका कुछ रिकॉर्ड है, ना आपने अपने सीए को सारा रिकॉर्ड बताया कि भाई कितना BUSINESS आपने साल भर में किया, कितने पैसे अर्न किए, कितना इन्वेस्टमेंट हुआ, कितना खर्चा हुआ, आपने कोई हिसाब किताब रखा ही नहीं। तो दोस्तों ये एक बहुत ही गलत प्रैक्टिस है। भले ही आपका BUSINESS छोटा हो या बड़ा, आपको हिसाब किताब रखना ज़रूरी है। और इनवॉइस बुक आप देख पा रहे हो दोस्तों, मैंने आपको एक स्क्रीन पे दिखा तो दिया, ये मेरा जैसे इनवॉइस मैं कैसे काट के देता हूँ। तो यहाँ पर आपको आपका जो इनवॉइस है, यानी कि एक तरह की रसीद हम बोल सकते हैं, जो रसीद है उसके ऊपर आपकी फर्म का नाम हो, आपका एड्रेस हो, आपका ईमेल आईडी, आपका वेबसाइट का एड्रेस और आपका स्टूडियो का एड्रेस, ये सब आपके रसीद के ऊपर होना चाहिए। वहाँ पर उसके अंदर डिस्क्रिप्शन में होना चाहिए कि भाई आपने कौन सा काम किया, उस काम के कितने पैसे लिए, और नीचे अगर आपकी साइन है तो और भी अच्छा, और उसके नीचे आपने बैंक अकाउंट नंबर दे रखा है तो और भी आसान है। तो इससे क्या होता है कि जब आप किसी कस्टमर को ये सब चीज़ें देते हो तो उसको लगता है कि हाँ ये एक बंदा जो है photography का प्रॉपर business कर रहा है, एक लीगल तरीके से कर रहा है, और ये जो भी एक photographer है, he is he is a photographer जो कि एक वाकई प्रोफेशनल है, यानी कि आप तरीके से business कर रहे हो। आप किसी शॉप में दोस्तों जाते हो, किसी भी शोरूम के अंदर आप जाते हो, तो क्या आप वहाँ पे आप देखते हो ना, वहाँ पे आप पैसा देते हो तो आपको हाथ में बाकायदा वो रसीद देता है, आपका नाम पूछता है, आपका टेलीफोन नंबर, मोबाइल नंबर सब वो नोट करता है। उसके बाद अगर आपने कोई फ़ोन खरीदा है तो भैया साथ में एक बड़ी सी रसीद भी आपको साथ में मिलती है। तो आप भी क्यों नहीं ऐसा करते दोस्तों, आप भी तो business कर रहे हैं, तो आपको भी ये सब चीज़ें करनी चाहिए। इससे क्या होता है कि आपकी कंपनी का जो ट्रस्ट है वो मार्केट में बढ़ता है। लोग लोग बाग फिर जब आपको रेफर करते हैं कि हाँ भैया ये एक जेन्युइन बंदा है जो बाकायदा एक photography की business को रन कर रहा है, सारी सर्विसेज दे रहा है, रसीद काट के देता है, ईमानदारी से काम कर रहा है। तो दोस्तों ये है बहुत छोटे छोटे से स्टेप्स, लेकिन business में बहुत ही इंपॉर्टेंस रखते हैं। भले ही पाँच पैसे की चीज़ हो या पचास लाख की चीज़ हो, उसकी रसीद होना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। तो यहाँ पर आप रसीद ना केवल आप अपने कस्टमर को दीजिए, बल्कि आप उसकी सारी अकाउंटिंग भी जो है वो आप हर तीन महीने में या पूरे साल के अंदर अपने सीए के साथ बैठ के ज़रूर करें और अपना इनकम टैक्स रिटर्न है वो आप ठीक टाइम पे फाइल करें। अब बात करते हैं दोस्तों तीसरे डॉक्यूमेंट की। अब तीसरा डॉक्यूमेंट जो है दोस्तों वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसे हम कहते हैं मॉडल रिलीज पेपर। अब मॉडल रिलीज पेपर दोस्तों फिलहाल मेरे पास में नहीं है, लेकिन आप गूगल पे जाके टाइप करेंगे मॉडल रिलीज पेपर तो हज़ारों मॉडल रिलीज पेपर आपको आ जाएंगे। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे एक बार पहले ही बोला था कि सर एक मॉडल रिलीज पेपर हमें शेयर कर दीजिए ताकि हम भी वैसा बना दें। तो देखिए दोस्तों, हर मॉडल रिलीज पेपर अलग तरीके का होता है, उसकी टर्म्स एंड कंडीशन अलग होती है। समझना यह है कि मॉडल रिलीज पेपर आखिर होता क्या है। तो मॉडल रिलीज पेपर दोस्तों बेसिकली एक तरह का डॉक्यूमेंट होता है जहां पर जब आप किसी मॉडल को शूट करते हैं तो वहां आप उसे बताते हैं कि भैया मैंने आपकी फ़ोटोज़ खींची हैं और इन फोटोज़ को जो है मैं बिल्कुल अपने वेबसाइट के ऊपर, अपने Instagram पे, अपने फेसबुक पे और अपने business के प्रमोशन के अंदर उसे बाकायदा कमर्शियली यूज़ करने वाला हूँ। तो भाई आप मुझे इस बात की परमिशन दे रहे हैं। यहाँ पर उसके साइन होते हैं, जिस डेट आप जिस डेट पे आपने शूट किया होता है वो सब सिग्नेचर होते हैं। तो आगे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आप उन पिक्चर्स को कहीं पे भी रिलीज़ कर सकते हैं। अब ये अब आप नहीं लेंगे तो उससे फ़र्क ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन कई बार क्या होता है कि कोई कस्टमर ठीक नहीं है, कोई मॉडल ठीक नहीं है, वो आपको खामखा बाद में परेशान कर सकता है, किसी भी तरह की परेशानी आपके लिए खड़ी हो सकती है। तो मॉडल रिलीज पेपर आप ज़रूर साइन करवाइए, बहुत ही छोटी सी चीज़ है। और यहाँ पर आपको मैंने अब जैसे मैंने आपको बताया, आप गूगल पे जाके टाइप करिए, आपको बहुत सारे मॉडल रिलीज पेपर मिल जाएंगे। और आप जिस तरह का शूट करते हैं आप उस तरह की टर्म्स एंड कंडीशन वहाँ पर लिखवा देनी है आपको कि भाई मैंने आपको हायर किया है, या मैं आपके साथ कोलैबोरेशन कर रहा हूँ, या मैं आपको इस असाइनमेंट के लिए शूट कर रहा हूँ, इतने पैसे दे रहा हूँ, तो भाई ये पिक्चर्स जो है मैं पब्लिकली, कमर्शियली और हर तरह से मैं यूज़ करने वाला हूँ। But model release paper is very very important. तीसरी, उसके बाद बात करें दोस्तों चौथे हमारे डॉक्यूमेंट की, तो वो है हमारा photography कॉन्ट्रैक्ट। अब ये जो कॉन्ट्रैक्ट है दोस्तों, ज़्यादातर आपको हमें ज़्यादातर फोटोग्राफर्स नहीं बनाते हैं, लेकिन जो प्रोफेशनल्स हैं वो इन बात का ध्यान रखते हैं। अब ये बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, ये कॉन्ट्रैक्ट होता है आपके और आपके क्लाइंट के बीच। यहाँ पर भी बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशन होती है। मसलन अगर आप कोई वेडिंग का काम कर रहे हैं, वेडिंग photography कर रहे हैं या वीडियोग्राफी कर रहे हैं, तो वहाँ आप अपने आप अपने क्लाइंट से कह सकते हैं कि भाई मैं एक मॉडलिंग कॉन्ट्रैक्ट सर आपके साथ आपको साइन करना पड़ेगा अगर आपको मुझे हायर करना है। अब यहाँ पर शर्तें क्या होती हैं कि आप यहाँ पर शर्तें आप डाल दीजिए कि भाई इतना पैसा मैं लेता हूँ काम करने के पहले, मान लीजिए पचास परसेंट और बाकी का पचास परसेंट मैं काम करने के दस दिन के बाद, आठ दिन के बाद या छः दिन के बाद या एक दिन पहले, या जब मैं आपको काम डिलीवर करूँगा तब मैं बाकी का पैसा जो है आपको मुझे पे करना पड़ेगा। तो इससे क्या होता है कि दोनों पार्टी को पता होता है कि भैया कितना पेमेंट लेना है, कितना देना है, कब पेमेंट होगा, क्या होगा, बाकायदा कॉन्ट्रैक्ट में डॉक्यूमेंट होता है। उसके अलावा जो अलग अलग शर्तें होती हैं, जैसे कि जब आप शूट पे जा रहे हो तो वहाँ पे फूड एंड बेवरेज, इसका खर्चा कौन करने वाला है, आप करेंगे कि क्लाइंट करेगा, ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको वहाँ पर लिखनी चाहिए। इससे एक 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 जो है क्लैरिटी रहती है, ट्रांसपेरेंसी रहती है आपके और क्लाइंट के बीच में, और क्लाइंट भी जो है वहाँ पर मजबूर होता है कि भाई ये अगर वो कोई बात से पलट नहीं सकता, बाद में आपका पेमेंट नहीं रोक सकता, क्योंकि वो सारा कॉन्ट्रैक्ट में दोनों के साइन ऐसे जो जो शर्तें आपको डालनी है वो आप एक बार वो शर्तें अपने क्लाइंट को पढ़ा दीजिए, और क्लाइंट किसी शर्त के साथ में अगर अग्री नहीं करता तो वो शर्त आप चेंज कर सकते हैं। बेसिकली कहने का मतलब ये है कि जो जो कॉन्ट्रैक्ट होता है ये म्यूचुअली जो है एक एग्रीमेंट के साथ होता है, यानी कि जिन शर्तों पे दोनों म्यूचुअली अग्री करते हो, यानी कि क्लाइंट और आप एज अ photographer, तो आप उसे जो है बिल्कुल आप वहाँ पर डॉक्यूमेंट करिए, अच्छे से साइन कराइएगा, और आप देखेंगे कि आपका काम आपको बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे लोग शिकायत करते हैं कि भैया पेमेंट रोक लिया मेरा, फोटोज़ नहीं दी, पेन ड्राइव में ले ली, बाद में मुझे चक्कर कटाते रहे, वो सारी प्रॉब्लम्स नहीं होती क्योंकि आपके पास में एक photography कॉन्ट्रैक्ट है। Last but not the least दोस्तों, आखिर के अंदर आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो डॉक्यूमेंट होता है वो होता है दोस्तों आपका I T R returns, यानी कि आपका इनकम टैक्स रिटर्न। अब ज़रूरी नहीं कि अगर आपकी आपकी इनकम ज़्यादा नहीं हुई, आप टैक्स ब्रैकेट में नहीं आ रहे, लेकिन आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न जो है फाइल ज़रूर करिए। जब आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो उसका गवर्नमेंट के पास एक रिकॉर्ड जाता है कि हाँ भैया इस बंदे ने जो है, इस कंपनी ने अपना रिटर्न फाइल किया है। तो अगर आपको इन फ्यूचर कोई भी इक्विपमेंट्स लेने हैं या आपको अपने स्टूडियो को रेनोवेट करना है, जैसे कि मैंने बताया, या आपको अपने काम को एक्सपेंड करना है, आपको फंड्स की ज़रूरत है, तो वहाँ पर आप लोन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। चाहे आपको अपने लिए कैमरा लेना हो, लेंसेज लेने हो, आपको लाइट्स खरीदनी हो। तो कहने का मतलब है जब आप अपने business को बिल्कुल लीगल तरीके से चलाते हैं प्रॉपर DOCUMENTS के साथ में, तो कंपनी भी, अदर कंपनीज हैं, गवर्नमेंट है, वो सब आपका सपोर्ट करते हैं आपके business को आगे ले जाने में। और अगर आप अपने business को बिल्कुल ऑर्गेनाइज वे में चलाते ही नहीं है, ऐसी रैंडम चलाते हैं कि भैया कुछ भी हवा में चल रहा है, freelance photographer है, आपका कोई काम करने का तरीका नहीं है, कोई रिकॉर्ड्स नहीं है, कोई DOCUMENTS ही नहीं है, तो क्या होगा, आप एक दो साल पैसे तो कमाएंगे लेकिन धीरे धीरे आपका business जो है बिल्कुल ठप होता जाएगा। और क्लाइंट, एक स्थिति ऐसी आती है कि जब क्लाइंट आप पे ट्रस्ट ही नहीं करता, ना आपको काम देता है, ना पैसे मिलते हैं, और क्योंकि आपका तरीका जो है वो कम्प्लीटली इरेटिक है, तो यहाँ पे दोस्तों ये एक मैंने छोटा सा वीडियो बनाया था ताकि इन DOCUMENTS के बारे में आपको पता चले। अब इससे कोई भी जुड़ा हुआ सवाल है तो आप नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, और कमेंट करके मुझे ये भी बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों जल्दी से कर दो इसे लाइक, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो चैनल को कर दो जल्दी से सब्सक्राइब। इसी तरह की photography tips and tricks tutorial देखने के लिए जल्दी मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.